Hi guys, welcome back to my channel. This is Sonia and you are watching Sovik's vlog. तो अगर आप लोग Australia आ रहे हैं तो डेफिनेटली पैकिंग आपने स्टार्ट कर दी होगी और जो भी सामान आपको लेकर आना है ना, सारा सामान आपने इकट्ठा भी कर लिया होगा। पर क्या आपने चेक किया है कि जो जो सामान आप लेकर आए हैं और जो सामान आप अपने बैग में भरने वाले हैं, इकट्ठा करने वाले हैं, यहाँ लाने वाले हैं, क्या वो सामान अलाउड है Australia में? यस yes, आपने सही सुना है। एक्चुअली Australia में बहुत ही स्ट्रिक्ट इमिग्रेशन के रूल्स हैं। जो यहाँ के बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है वो बहुत ही बारीकी से आपके सामान को चेक करते हैं। बहुत अच्छे से आपके सामान की चेकिंग होती है। तो you know skip होने का कि अगर आपने कोई सामान रखा है और आपको लगता है कि उन्हें पता नहीं चलेगा, अगर ऐसा कुछ आप सोचते हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। आपका हर छोटे से छोटा सामान जो है ना वो उनकी नज़रों में ज़रूर आएगा। तो प्लीज़ अपना बैग पैक करने से पहले अपने सामान को अच्छे से चेक कर लीजिए कि जो जो आपने लिस्ट आउट किया है लाने के लिए, क्या वो सामान सही तरीके से Australia में आ सकता है। देखिए, कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपसे ऐसी कोई मिस्टेक हो जाती है तो पहली चीज़ आपको पेनल्टी के तौर पर काफ़ी अच्छा खासा फ़ाइन देना पड़ेगा और सेकंड चीज़ आपको जेल भी हो सकती है। बिल्कुल Australia के इमिग्रेशन के रूल्स जो हैं वो बहुत स्ट्रिक्ट हैं, इसलिए कोई भी ऐसा सामान लाने से पहले प्लीज़ आप कंफर्म कर लीजिए कि वो सामान Australia आ सकता है या नहीं आ सकता है। तो आज की वीडियो इसी के बारे में है, तो बने रहिए आज की वीडियो में और देखते रहिए आज की वीडियो। बट उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि Australia में जो सामान आप लेकर आने वाले हैं या जो भी आपने पैकिंग के लिए इकट्ठा किया है ना, बेसिकली उन सारे सामानों को ना यहाँ पे तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया होता है। फर्स्ट कैटेगरी है ग्रीन कैटेगरी, सेकंड जो कैटेगरी है वो है प्रोहिबिटेड सामानों की कैटेगरी, और तीसरी जो कैटेगरी है वो है रेस्ट्रिक्टेड सामानों की कैटेगरी। तो ये तीन मेजर कैटेगरीज हैं जिनमें सामान को, आपके सारे सामान को, जो भी फूड है, क्लोथ्स है या जो भी सामान आप लोग ला रहे हैं ना, बेसिकली मोटे मोटे तौर पर इन्हीं तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रीन कैटेगरी। तो जैसा कि नाम है ग्रीन, ग्रीन सिग्नल है, बिल्कुल आप सामान ला सकते हैं। तो इस कैटेगरी के अंदर वो सामान आता है जो बिना किसी रुकावट के, बिना किसी परेशानी के आप Australia में ला सकते हैं। तो ग्रीन कैटेगरी के अंदर आपका सामान आता है आपके क्लोथ्स, कपड़े वगैरह, वॉचेस आप ला सकते हैं, या फिर आपका कॉस्मेटिक का सामान, परफ्यूम्स वगैरह। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो आती हैं ग्रीन कैटेगरी के अंदर और ये सामान आप लोग ला सकते हैं। बट फिर भी आपको जो आईपीसी कार्ड मिलता है उस आईपीसी कार्ड में एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि जो भी आप सामान ला रहे हैं चाहे वो ग्रीन कैटेगरी में ही क्यों ना हो, कुछ ऐसा सामान लिस्टेड तो नहीं है। अगर उसमें लिस्टेड है तो प्लीज़ उसे मेंशन ज़रूर कीजिएगा। आईपीसी कार्ड क्या होता है और उसमें डिक्लेयर कैसे किया जाता है, ये सारी इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको दूंगी वीडियो के एंड में, तो देखते रहिए वीडियो को। सेकेंड हम बात करते हैं प्रोहिबिटेड कैटेगरी के बारे में। तो प्रोहिबिटेड है मतलब बिल्कुल नहीं ला सकते, बिल्कुल इस कैटेगरी के अंदर वो सामान होता है जो आप ला ही नहीं सकते हैं, जैसे कि गन्स वगैरह हो गई, वेपन्स हो गए, या फिर फायर क्रैकर्स हो गए। तो जो इस टाइप के एक्सप्लोजिव कैटेगरी के जो सामान होते हैं ना, बेसिकली I know normal लोग तो नहीं लाते हैं, लेकिन हाँ होता है कभी कभी गलती से आ जाता है या लोग लाने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह का जो सामान है वो बिल्कुल प्रोहिबिटेड है, वो आप बिल्कुल नहीं ला सकते हैं Australia में। प्रोहिबिटेड कैटेगरी के अंदर देखिए आपके seeds वगैरह भी आते हैं, आप कोई सीड Australia नहीं ला सकते हैं। और मिट्टी, यानी कि आ, होता है ना कहीं आप कई बार आपने अपना सामान pack किया है, आपने अपने शूज़ वगैरह pack किए हैं, अगर वो शूज़ नए नहीं हैं, आपके पहने हुए शूज़ हैं और अगर आपने उनको अच्छे से क्लीन नहीं किया है, उसमें उनके you know नीचे सोल पे मिट्टी वगैरह लगी हुई है, तो आप वो शूज़ भी नहीं ला सकते हैं। देखिए अगर आपको डाउट हो इस चीज़ का कि आपने जो pack किया है उसमें कहीं मिट्टी तो नहीं लगी हुई है, तो प्लीज़ डिक्लेरेशन फॉर्म के अंदर उसको ज़रूर टिक कर दीजिएगा। ऐसा मत कीजिएगा कि बिना टिक के आप ले आएं, क्योंकि सॉइल जो है वो भी Australia में लाना प्रोहिबिटेड है, आप नहीं ला सकते हैं। Soil is not allowed in Australia, मिट्टी लाना is not allowed in Australia. So multani mitti is also not allowed in Australia. So specifically for the girls जो मुल्तानी मिट्टी लेकर आना चाहती है ना, तो प्लीज़ आप मुल्तानी मिट्टी इंडिया से मत लाइए, वो अलाउड नहीं है यहाँ पर लाना। वो आपको यहाँ पर ईजीली इंडियन स्टोर्स में मिल जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो don't bring the multani mitti here in Australia. कोई भी पेट आप अपने साथ नहीं लेकर आ सकते हैं, उन्हें लाने के कोई और तरीके होते हैं, बट आप अपने साथ जो है ना वो कोई भी पेट Australia के अंदर नहीं लेकर आ सकते हैं, तो ये भी प्रोहिबिटेड है। फिर हम थर्ड बात करते हैं रेस्ट्रिक्टेड कैटेगरी के बारे में। तो देखिए रेस्ट्रिक्टेड कैटेगरी में जो सामान आता है ना वो ये है कि कुछ लिमिट होती है या कुछ उनका क्राइटेरिया होता है, उसके अकॉर्डिंगली आप वो सामान ला सकते हैं। या फिर अगर आप कुछ ऐसा सामान ला रहे हैं तो उस सामान को आप आईपीसी कार्ड में डिक्लेयर कर दीजिए। डिक्लेरेशन के बाद जो बॉर्डर सिक्योरिटी के ऑफिसर्स होंगे, जो इमिग्रेशन वाले होंगे, वो चेक करेंगे और वो डिसाइड करेंगे कि वो सामान आपको वो ले जाने देंगे कंट्री के अंदर या फिर नहीं ले जाने देंगे। तो इसीलिए रेस्ट्रिक्टेड कैटेगरी में वो सामान आता है जो आप इंडिया से ले आइए, अगर आप लाना चाहते हैं डिक्लेयर कर दीजिए और फिर वो लोग डिसाइड करते हैं कि वो उनकी कंट्री में Australia में एंटर होगा या नहीं। Australia में जो बायो सिक्योरिटी कंट्रोल है, उनके जो रूल्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं। आपके सामान की जो है बहुत अच्छे से चेकिंग होती है और बेसिकली जो है ना तीन तरीके से आपके सामानों को लोग चेक करते हैं। वहाँ पर डिटेक्टर डॉग्स होते हैं, वो आपके सामानों को चेक करते हैं।
एक्सरे मशीन होती है, उसके थ्रू आपका सामान चेक होता है और अगर किसी ऑफिसर को आ, कुछ भी डाउट होता है तो वो आपका पूरा का पूरा सामान जो है वो खुलवा भी सकते हैं, सारे बैग्स आपके ओपन करवा सकते हैं और चेक कर सकते हैं। तो इसीलिए कोई भी सामान ऐसा नहीं है कि you know आप ले आए और आपको लगे कि पता नहीं चलेगा, तो ऐसा कुछ भी सामान जो है ना आप नहीं लाइएगा यहाँ पर Australia में। जब आप Australia में पहुँचने वाले होते हैं तो नॉर्मली फ़्लाइट में ही आपको आईपीसी कार्ड मिलता है। तो आईपीसी कार्ड बेसिकली क्या है, इनकमिंग पैसेंजर कार्ड है और या तो आपको ये कार्ड वहाँ मिल जाएगा फ्लाइट के अंदर ही, और अगर नहीं तो जब आप नीचे उतरते हैं और इमिग्रेशन के वहाँ पर आते हैं तो वहाँ पर भी आपको ये कार्ड मिल जाएगा। इस कार्ड में बेसिकली होता क्या है, आपकी पर्सनल डिटेल होती है कि आप, आपका नेम वगैरह, पासपोर्ट डिटेल एंड ये कि आप कहाँ पर जाने वाले हैं, एड्रेस होता है। एंड इसमें कुछ कैटेगरीज मेंशन होती हैं, आइटम लिस्ट आउट होते हैं कि आप क्या क्या आइटम है जो अपने साथ कैरी कर रहे हैं। तो कुछ आइटम्स उसमें लिस्ट आउट होते हैं जो आपको यस या नो टिक करने होते हैं कि क्या वो आइटम आपके पास है या नहीं है। तो अगर किसी भी आइटम में आपको डाउट होता है थोड़ा सा भी, कई बार होता है ना हमें नहीं पता होता कि आ, हमने ये आइटम रखा है या नहीं रखा, ये सामान रखा है या नहीं रखा है, तो आप उस कार्ड में टिक कर दीजिए, यस कर दीजिए। उससे होगा क्या, देखिए अगर नो में आपका वो सामान मिल जाता है कि आपने नो टिक किया है और इन एनी केस आपका you know luck खराब है और आपका बैग खोला गया और सामान मिल गया, तो जैसा मैंने आपको बताया तो आपको किसी भी तरह की पेनल्टी देनी पड़ सकती है। लेकिन ये है कि अगर आपने यस किया है तो वो होगा क्या, आपसे सिर्फ क्वेरी करेंगे, आपसे पूछेंगे कि ये सामान है, ये सामान आप क्यों ला रहे हैं, और वो खोल करके देख सकते हैं। तो फिर वो डिसाइड करेंगे कि वो सामान उन्हें कंट्री में एंटर करना है या कंट्री में एंटर नहीं करना है। लेकिन उस केस में एटलीस्ट आपको पेनल्टी या ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और इनफैक्ट कई बार तो ये होता है कि वो आपका वीज़ा तक कैंसिल कर देते हैं। Australia में जब आप आ रहे हैं तो आप अपने साथ कैश लेकर आ सकते हैं और ये जो अमाउंट है वो है दस हज़ार डॉलर पर पर्सन। तो इतना अमाउंट जो है वो आप ला सकते हैं। बेटर है वैसे आप इसे भी डिक्लेयर कर दीजिए, लेकिन ये जो लिमिट है ये मैक्सिमम लिमिट है लाने की पर पर्सन, तो इतना अमाउंट आप इजीली लेकर आ सकते हैं। सेकंड, आप जो भी मेडिसिन लेकर आ रहे हैं, आप डेफिनेटली मेडिसिन लेकर आ सकते हैं, लेकिन विथ प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन। देखिए मेडिसिन किसी भी टाइप की हो, चाहे वो आयुर्वेदिक हो या एलोपैथिक हो या किसी भी टाइप की मेडिसिन क्यों ना हो, आप मेडिसिन लेकर आ सकते हैं, लेकिन विथ प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन। और आपको ये जो मेडिसिन वगैरह हैं ये भी आईपीसी कार्ड के अंदर जरूर जरूर मेंशन करनी है। woodenitems लाना भी Australia में अलाउड नहीं है, लेकिन अगर आप आ, कोई भी वुडन आइटम ला रहे हैं, स्पेसिफिकली बेलन मोस्टली लोग लेकर आते हैं, तो आप उसे ज़रूर ज़रूर आईपीसी कार्ड के अंदर डिक्लेयर कर दीजिए कि आपके पास वुडन का आइटम है। And then they will decide कि वो उन्हें एंटर करना है या नहीं करना है। वैसे मोस्टली केसेस में क्या होता है ना कि वो एंटर करने देते हैं, बट यस आप सेफर साइड उस आइटम को डिक्लेयर जरूर कीजिएगा अगर कोई भी वुडन का आइटम आपके पास है।
और फूड आइटम जो भी आप लेकर आ रहे हैं ना तो वो सारे जो आप लेकर आएंगे वो बिल्कुल कमर्शियली पैक्ड आइटम होने चाहिए। मतलब ऐसे लूज पैकिंग या you know बस घर से आया पॉलीथीन में पैक कर लिया, इस टाइप का कोई भी सामान नहीं होना चाहिए। फूड पैकेट आप लेकर आ सकते हैं, एमटीआर वगैरह के रेडी टू ईट वाले पैकेट्स भी आप ला सकते हैं। तो ये जो सारे फूड आइटम है ना, ये सारे कमर्शियली पैक्ड होने चाहिए। मीट वाला कोई भी आइटम अलाउड नहीं है, मीट आप Australia में नहीं ला सकते हैं और ना ही आप you know nuts, dry fruits ये भी आप यहाँ पर लेकर नहीं आ सकते। और अगर आपके पास you know coins हैं या फ्लावर्स हैं, आर्टिफिशियल फ्लावर्स हैं या गोल्ड का सामान है, तो बेटर है आप इन चीज़ों को भी आईपीसी कार्ड में डिक्लेयर कर दीजिए, क्योंकि कभी-कभी uh, कुछ लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है इस टाइप के आइटम में भी। तो गोल्ड या कॉइन्स या आर्टिफिशियल फ्लावर ये भी आप आईपीसी कार्ड के अंदर ज़रूर डिक्लेयर कीजिएगा। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, जब हम फ्लाइट में होते हैं ना तो हमें फूड वगैरह मिलता है खाने के लिए, तो कई बार आ, कुछ सैंडविच बचा है या कुछ भी बचा है तो उससे गलती से भी अपने पर्स में मत रखिएगा कि आप बाद में उसे खा लेंगे, क्योंकि वो फूड आइटम भी आप नहीं लेकर जा सकते हैं। तो उसे या तो आप वहीं फ्लाइट में छोड़ दीजिए या नीचे उतर के बिन में डाल दीजिए, या फिर इमिग्रेशन के इस प्रोसेस में जाने से पहले आप उसे फिनिश कर लीजिए। तो अच्छे से अपने बैग को चेक कर लीजिएगा कि फ्लाइट में मिला हुआ कोई भी फूड आपने गलती से अपने बैग में रख तो नहीं लिया है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि आ, मिट्टी वगैरह जो है ना, सॉइल वगैरह अलाउड नहीं है, तो जब भी आप अपना सामान पैक कर रहे हैं, अगर आप अपने कोई भी यूज्ड फुटवेयर रख रहे हैं तो मेक श्योर कि आप उन्हें अच्छे से वॉश कर लें, अच्छे से क्लीन कर लें और फिर उन्हें रखें। फिर आप लाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी उनमें। लेकिन सॉइल जो है वो अलाउड नहीं है, और अगर गलती से आपके जूतों में मिट्टी लगी हुई है और वो आपने बैग में रख लिए हैं और कहीं डिटेक्ट हो जाता है तो ज़रूर आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। मिल्क एंड honey प्रोडक्ट ये भी जो है अलाउड नहीं है, लेकिन अगर आप, बहुत से लोग होते हैं ना, माँ के हाथ का ghee लेकर आ रहे हैं या कुछ mithai लेकर आ रहे हैं, तो देखिए इसे आप डिक्लेयर कर दीजिए। ऑफिसर्स आपको अलाउ करते हैं या नहीं करते हैं। सम केसेस होता है कि वो अलाउ कर देते हैं, कुछ केसेस में वो अलाउ नहीं करते हैं। तो अगर आप उन्हें लाने का रिस्क ले रहे हैं तो आप ले सकते हैं, लेकिन उन्हें डिक्लेयर करना मत भूलिएगा। आईपीसी कार्ड में डिक्लेयर जरूर कर दीजिएगा अगर आपके पास कोई भी honey प्रोडक्ट है या milkproduct है। तो फ्रेंड्स, ये थी सारी इन्फॉर्मेशन कि क्या सामान है जो आप Australia में ला सकते हैं बिना रुकावट के, क्या सामान है जो आपको डिक्लेयर करना होगा और क्या है जो आप बिल्कुल नहीं ला सकते। तो ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है सारे सामानों की, वो आपको मिल जाएगी Australian Border Force की वेबसाइट पर। वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो प्लीज़ मेक श्योर कीजिएगा कि जो भी सामान आप ला रहे हैं, अगर आपके मन में कोई भी डाउट आता है ना, तो आप एक बार उस वेबसाइट पे जाकर चेक ज़रूर कर लीजिएगा। तो आइए मैं आपको एक बार फिर से वो वेबसाइट और उस वेबसाइट पे कैसे आपको सामान ढूंढना है वो बता देती हूँ।
अगर आप गूगल पर टाइप करेंगे Australian Border Force तो वो आपको ऑलरेडी वेबसाइट का लिंक खोल कर दे देगा। यहाँ देखिए, यहाँ पर ऑलरेडी वेबसाइट है A B F dot G O V dot A U.
थर्ड नंबर पर आप देखिए लिखा हुआ है entering and leaving Australia and then उसके बाद आप जाइए can you bring it in और फिर आपको सारे सामानों की प्रॉपर लिस्ट मिल जाएगी कि क्या क्या प्रोहिबिटेड है क्या क्या रेस्ट्रिक्टेड आइटम्स हैं और क्या क्या आप इजीली ला सकते हैं।
और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि आईपीसी कार्ड कैसा होता है इनकमिंग पैसेंजर कार्ड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस कार्ड में आपको जिस भी सामान का डाउट है आप उसे टिक कर दीजिए, उसे डिक्लेयर कर दीजिए ताकि आपको इमिग्रेशन में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो आइए देखिए और मैं दिखाती हूँ वो कार्ड कैसा होता है।
तो ये एक सैंपल आईपीसी कार्ड है, इसमें आप देखिए, इसमें जनरल आपकी इन्फॉर्मेशन है, आपका मोबाइल नंबर और आपका एड्रेस। अगर आपका कोई इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल है, कोई भी फ्रेंड जो भी आपका यहाँ रहता है, आप उसकी डिटेल मेंशन कर सकते हैं। आपकी फ़्लाइट्स कहाँ कहाँ से थी वो डिटेल्स आप इसमें मेंशन कीजिए। और इस सेकंड पेज में सारा डिक्लेरेशन है, देखिए ग्यारह पॉइंट्स हैं कि क्या क्या सामान है जो आप ला रहे हैं, आप उसमें येस और नो कर सकते हैं। हर चीज़ इसमें मेंशन है कि आप किस टाइप का वेपन ला रहे हैं, क्या आपके पास कोई टोबैको का आइटम है, सिगरेट्स है, या फिर ऑस्ट्रेलियन डॉलर हैं दस हज़ार या उससे ज़्यादा हैं, मीट का कोई सामान है, सी फूड है, एग है, डेयरी प्रोडक्ट्स है, मेडिसिन्स हैं।
तो फ्रेंड्स ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन कि क्या सामान है जो आप Australia में ला सकते हैं और क्या आप नहीं ला सकते हैं। आईपीसी कार्ड में भी सारी चीज़ें मेंशन है। अगर कुछ भी सामान में आपको डाउट है तो प्लीज़ प्लीज़ आप उसे आईपीसी कार्ड में ज़रूर टिक कीजिएगा। देखिए टिक करने पर ये होता है कि अगर जो भी बॉर्डर सिक्योरिटी के ऑफिसर्स हैं वो आपसे क्वेरी करेंगे, आपसे पूछेंगे, सामान को चेक करेंगे। अगर उन्हें कोई डाउट होगा तो सामान को वो थ्रो कर देंगे, बिन में डाल देंगे, और अगर नहीं होगा तो वो आपको सामान को दे देंगे and you are good to go. So it's better कि आप जो भी ला रहे हैं डिक्लेयर करें। एंड अगेन आप अपने सामान में जो भी, अगर किसी भी सामान को लेकर आपको अभी भी कोई डाउट है, अगर अभी भी आपको लगता है कि आपको नहीं पता है कि क्या मुझे ले जाना चाहिए या नहीं ले जाना चाहिए, तो एक बार आप Australian Border Force की जो वेबसाइट है उस पर जाकर उस सामान को चेक कर सकते हैं। So that's all for today's video guys. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and don't forget to subscribe our channel. Thanks for watching. जल्दी ही मिलूंगी आपसे फिर से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।